यमश्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है धनू राजशी वैलों दोस्वों आपको बता दें कि भोली नात और माकाली ने दे दिये शंकीत अब अगली 108 दिनों का शमी आपका सबसे महत्पुन शबे शाबित होंगे पूरे जीवन की जियां दोस्वों आ आपको बदा दें कि अगले 108 दिनों का शमी में जोगरों की चावलोगी भोली नात और माकाली के शिर्बास्षी बहुत शारे दुरलब श्यों का निर्मान होने वाले हैं बहुत शारे इसी कटनाएं घटित होने वाली है जो कि आपके लिए बहुत ज्यादा लाप्रत दोस्तों आपका जवन देखते ही उम्हेरी के और जाएगा यके हैं तो येशय में आपका जमय बहुत इऊटमर रहने वाले हैं येशय में आप रंक से राजा बनशकते हैं आपकी जून में शबलब शूप शुषा जोदावें आशकती हैं जिन की आप काम ना करते थे दो दोस्तों लेकिन वह मेनत अगर अशुब शमय में हो जाए तो दोस्तों उनमें शबलता की प्राब की नहीं होती लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि अगले 108 दिनों का जो आपका शमय होगा बहुत ही लाबकारी शमय होंगे और यश में आपके वे शबिश अपने सचोने वा दोस्तों वीडियो को अन्त तक जरू देखेगा उसे पहले जो लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्ची मन से जय भॉलिनाथ और जय माकाली लिखेगा गुरूजी का पर माकाली और भॉलिनाथ का शदे वशिरबात प्राब करेगा तो दोस्तों जरू लिखेगा और आप च शुकत समय वतिद होगा घर में नेदे के शबंदियों की आगमंशी मरजन और खुश्णमा वातारण भी बना रहेगा दोस्तों अगर अस्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं तो दोस्तों उस पर गंबिरताशी आवशिकारी करें शमय अनुकूल होगा इसको प्राण द पर आपके शोवी पर पड़ सकता है तो दोस्तों इस बात का यश्मी आपको ध्यान रखना चाहिए साथी दोस्तों यश्मी अपने विजनाएं और फिर गदियों की जनकारी किसी को भी ना दें यह आपके यश्मी के लिए बहुत ही बहतर शावित होगी इसको प्राण दो यश्मी आपके लिए दिन चाहिके लीए दोस्तों आपको बतार दे सेत अपने केसी महत्पूल मुद्रे पर असमंजस की स्तिती में और फिर ना रही तौ श्मय कश्यों करोतायए तो दोसों इस बात पर यश्मी आपको ध्यान देना चाहिए शादी दोसों यश्मी अपने व्यक्तिगत कारी में वैश्ता की कारण अपने देश्तेदारों वो फिर शमन्दियों को नजर अंदाज ना करें कभी-कभी आपकी एगो वा फिर गुश्षा आपके बनते कारियों में प्रिशानी भी उत्पन कर देता है तो दोसों यश्मी इन बातों का ध्यान रखें शंतान की शंगती वा फिर गतिद्यों पर यश्मी नजर रखना आपके लिए आवश्य होगा तो दोस्तों बिल्कुल भी यश्मी लपरवाह ना रहें इसको ब्राइन दोस्तों यश्मी आपके लिए शम्होंगे मेहनत तथा आत्मिश्वास के बलबुते काम को कर पाएंगे और उनमें अच्छी शबलता को भी आप यश्मी अर्जित कर पाएंगे यह आपके लिए शम्होंगा तो दोस्तों परिवार की तकलिपों से दूर होने की कोशिस जारी रहेगी तो जो बातें आप खुद सुलजाने शकते हैं इस जो बातों से आपको यश्मी दूर ही रहना आपके लिए ठीक रहेगा इसको परांद दोस्तों या शमय आपके लिए जो समोंगे आपके दिंजरिया के लिए जो समोंगे दोस्तों आपको बता दें कि शमय थोड़ा सा चुनुती पूर्ण भी रहने वाले हैं परन्तु आप अपनी परतिवा और फिर कार्चमता दोरा हर पस्तिती का शमना करने में भी शमर्थ रहेंगे दोस्तों स्वेंग का विकास करने के लिए स्वभा में थोड़ा सा स्वार्थी पन भी आपको लाना जरूरी होगा पाठन पाठन तता लेखन में भी आपका जो मन है बहुत ही अच्छा लगेगा मन मुताबित आपका शमेट में वहितित होने वाले हैं इसके साथी दोस्तों ये शमय आर्थिक मामलों में बजट पर आपको खास ध्यान देने की जरुत भी होगी कभी कभी ये शाल लगेगा कि सब कुछ होते हुए भी कुछ अधूरासा है दोस्तों कुछ शमय अध्यात्मिक गतिदियों में भी जरूर वहितित करें दोस्तों ये आपके लिए बैतर होंगे इसे दोस्तों आपको श्पूर्ति की प्राप्ति होगी तथा रुचिप इनकारियों में भी कुछ शमय आप ये शमय अवश्वेधित करें इसे दोस्तों आपके अंदर जो है शकार दमिक्ता आएगी इसको परां दोस्तों ये शमय आपके लिए जो समय होगे आपके दिन चलिया करी जो समय होगे आपको बता दे कि दोस्तों यह श्रमें दिन की शुरुआत में कुछ बातें के प्रती confusion बना रहेगा लेकिन जैसे जैसे दिन बढ़ेगा वेशे आपको clarity भी नजराने लगेंगी दोस्तों यह श्रमें महत्मुन काम भी शुरू हो सकते हैं दोस्तों उनका अमनल करने की आप कोशिछ करें और ये कोशिछ आप के इलहें भाग शासाल हुँगे मित्र दुवरा मिल रहे शाह्ता आपके लिए अत्यान उप्यूक होने वाली है जोस्तों आपके बढ़े दुवलता और कोई भी दोआ वाला है दोस्तों पिछले कापिश्मी से जो चिंता आपके अंदर चल रही थी आपके मन में चल रही थी दोस्तों वह चिंता यश्मी दुर होंगी लाप प्राप्ति के शाथ साथ उत्सा वा फिर उर्जा भी आश्मी आपका बढ़ेगा उर्जा का यश्मी आपके अंदर शंचार हो किसी की भी चिकनी चूपड़ी बातों में येश में आप ना आएं, काम काज़ वो पिर पार्वरिक जुमेदारियों के बीच तालमेल बिठाना येश में आपके लिए चुनूती होगा, तो दोस्तों इन सभी चीज़ों पर येश में आपको ध्यान देना अत्यांश होगा, दोस्तों आपके अंदर बढ़ रही, बदले की भावना आपका बढ़ा नुक्षान कर सकती है, इसलिए दोस्तों दोस्तों को माप करके आगवे बढ़ना येश में आपको सिखना होगा, इसको पराद दोस्तों येश में, अगर आपकी केरेर को लेकर बात करें, अर्थात आपके वाईशाय की, तो दोस्तों येश में कोई बड़ी डील या फिर ओडर मिलने की योग बन रहे है, प्रदू राज की शिवारत लोगों के शाथ वैवार करतेश में शावधान रहे है, किसी परकार की मान आनी अथ्वा अशंका बन रहे है, नोगरी में कोई भी आपके केरियर के लीए जो समँगे, आपके वहईशाय के लिए जो समँगे, दोस्तों आपको बता दे कि कारी चजटर में आपको अपने महनत के उचित परिणाम भी हाशिल होंगे, परन्तु अपने पार्टनर अधो आक्रमशार्यों की गतिदियों और केरियर कलापों पर कर आप ध्यान रखें इन्हें नदर अंदार यह में ब्लकुन ना करें काम काज को लेकर की गई आपके जो यात्रह है यह में लावदाएक रहने वाली है इसके साथ यह लौट चेतर से जो भी लोग हैं काम को आप ध्यान पूरुवक करें यह आपके लिए यह बहतर शाविद जो रहोंगे और इसको पराद बनाद उस्व में आपके के लिए चिरिक लेजर शूम होंगे दोस्तों आपको बतादे कि कारचित में आपको बहुत अच्छी शपलता भर शुब मिलने वाली हैं कारचित में काम को आलश के वजह से आप तालने की कोशी बिल्कुल ना करें बल्कि शमय में ही उन्हें पूर रिड़ करने का प्रयाश करें दोस्तों अपने महत्मून पेपर अध्वा फाइलों को इसमें आधिर सुवेश्टित रखें यह आपके लिए बैतर होंगे क्योंकि किश्वी परकार की कारवाई होने की आशंका भी लग रही है इसको बनतरीकी करना आपके लिए लाब रिदाइक रहेगा और फीश में ऑभी उच अधिकारियों के शाए उचे तालमेल बना करना आपके लिए बैतर होगा इसके दोस्तों आपको कोई ऑाठरिटी भाँ मिल सकती है इसके साथ हैं को यह समय होंगे आपके लिए की तो दोस्तों ये विवायतिय जीवन में मदूरता बने देगी छोटी-मोटी नकार्तों बातों को ये नज़र अन्दाज करना आपके लिए बैतर होगा आपके लव लाइफ के लिए बैतर होगा दोस्तों विप्रित लिंगी लोगों से मिलते-जुलते शमय मर्यादों का भी ध्यान रखें यह आपके लिए और आपके घर परिवार के लिए बैतर होंगे इसको प्रांदोस्तों यह जो समय है आपके लव लाइफ के लिए आपको बता दे कि पारविर वातारुन तो शुकत बना रहेगा किसी पीरी मित्रशी मुलाकात पुराने य दोस्तों यह जो समय होंगे आपके लव लाइफ के लिए आपको बता दे प्रेम पर्शंगों में पढ़कर अपना शमय को इसमें नश्टना करें दोस्तों यह आपके लिए इसको प्रांदोस्तों यह जो समय होंगे आपके लव लाइफ के लिए आपका उधर वादी दिश जात आपकी हेल्थ की तो दोस्तों ये शमय अत्यतिक भागदोड तो आप मेहनत का अशर आपके स्वास्त पर भी बढ़ सकता है जिसके विज़र से थकान और कंजोरी आपके उपर हावी रहेगी आपको बता दें ये जिनको भी डारिया या फिर अपर की तकलीब है वह अपन इलाज अवस्त करवाएं दोस्तों ये उनके श्वास के लिएश में बैतर शाबित होंगे इसके साथ ही दोस्तों ये अगर आप शादने को रखेंगे तो श्वास उत्तम होगा अपनी वहस्तित दिंचरिया तो आपको अपने आपको किसी परकृतिके निकट भी रखना चा